किसान की मुस्कान देश की शान। नमस्कार किसान भाइयों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel protector AK पे। आज हम आपको जिन पांच हाइब्रिड टॉप धानों के बारे में बताने वाले हैं, वे भारत की सबसे प्रसिद्ध और ज़्यादा बिकने वाली धान किस्में हैं, जो आपके खेत में एक एकड़ में 35 से 38 क्विंटल प्रति हेक्टेयर धान का उत्पादन दे सकती है। एक एकड़ का मतलब 27 कट्ठा होता है। मैंने पहले भी बताया कई बार अपने वीडियो में, आपने सुना भी होगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली वैरायटी है एराइज चौंसठ चौवालीस गोल्ड। ये एक हाइब्रिड धान है, बायर कंपनी है इसकी जिसने इसको प्रोडक्ट को लॉन्च किया है। तो बायर की ये पॉपुलर वैरायटी भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली मानी जाती है। हाइब्रिड धान की किस्म एराइज चौंसठ चौवालीस गोल्ड की भारत की बहुत ही प्रसिद्ध धान किस्मों में से एक है। इसे बायर क्रॉप साइंस हैदराबाद के द्वारा विकसित किया गया था। हाइब्रिड धान की ये किस्म पूरी तरह तैयार होने में 125 से 130 दिन का समय लगता है। अगर हम उत्पादन की बात करें तो 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर एकड़ उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि इकट्ठे में एक सवा क्विंटल आप उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। एक पौधे से इसमें 12 से 15 कले निकलते हैं, जो पौधे मजबूत और गिरते नहीं हैं। इस धान के बीज में देख रेख और पानी भी कम लगता है। बायर धान की किस्में कोई भी हो, वो रोगों के प्रति प्रतिरोध, हर प्रकार के मौसम के प्रति सहनशील मानी गई हैं। टॉप धान की हाइब्रिड किस्म 25 से 30 परसेंट ज़्यादा उपज देती है। लगभग सभी प्रकार के खरीफ के मौसम में मौसम के उतार चढ़ाव को यह सह लेता है। एक एकड़ भूमि के लिए पाँच से छः किलो बीज उपयुक्त माना गया है। अगर हम दूसरे बीज की बात करें तो दूसरा है एराइज का ही वही प्रभेद है जिसका नाम है चौरासी तैंतीस डी टी हाइब्रिड। जी हाँ, यह धान की किस्म की पैदावार भी बहुत अच्छी है। धान की किस्म भी बायर कंपनी का ही है। एराइज की एजेड चौरासी तैंतीस डी टी, जी हाँ, eight four double three D T hybrid धान की किस्म को तैयार करने में 135 दिन लग जाते हैं। एजेड चौरासी तैंतीस डी टी नए युग का सुपर हाइब्रिड धान बीज माना जाता है, जो पैदावार की अपार क्षमता और भूरे काले तेल और बी एल बी रोग के प्रति जबरदस्त सहनशीलता है। पिछले साल 2022 की अगर हम बात करें तो धान के सीजन में मैक्सिमम जो धानें थीं उनके जो बालियां थीं उनमें बीमारी लग गई थी। पहले धान आपका बहुत अच्छा था और जब आप काटने गए तो उसमें एक बीमारी लग गई थी, इसका नाम बी एल बी था, जिससे कि ज़बरदस्त किसानों को नुकसान हुआ था। तो ये जो वैरायटी है ए जेड चौरासी तैंतीस डी टी, वो उस रोग के प्रति सहनशील भी है।
तीसरा धान है राशि का है ये, इसका नाम है डबल आर एक्स एक सौ तेरह। जी हाँ, डबल आर एक्स एक सौ तेरह। यह राशि कंपनी का बहुत ही पॉपुलर धान है। इसके दाने ज़्यादा चमकदार और लंबे और काफ़ी वजनदार होते हैं। इसकी फसल भी 115 से 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह वैरायटी अधिक उत्पादन देने वाली किस्मों में शामिल है। फसली रोगों के प्रति उच्च सहनशील तथा इसके पौधों में ज़्यादा फुटाव होता है। इस वैरायटी के अधिकतर किसान अगेती किस्म के रूप में बोते हैं। अगर हम इसकी बात करें उत्पादन की तो ये भी आपको उत्पादन कट्ठे में एक से सवा किलो क्विंटल दे सकता है। अब चौथा धान है कावेरी चार सौ अड़सठ, हाइब्रिड का है ये भी। काफ़ी समय में किसानों की पहली पसंद बन चुकी है। यह वैरायटी की किस्म फसल हल्की मिट्टी एवं कम पानी में भी अच्छा उत्पादन देती है। यह फसल भी ठीक वैसे ही 115 से 120 दिन में तैयार हो जाएगी। कावेरी चार सौ अड़सठ वैरायटी का दाना मोटा और लंबा होता है। अगर हम उत्पादन की बात करें तो 30 से 35 क्विंटल प्रति एकड़ एकड़ में उत्पादन होता है। और मैंने बताया कि एक एकड़ में 27 कट्ठा होता है, तो आप सोच सकते हैं कि कट्ठे में इसका उत्पादन क्या होगा। इसका दाना काफ़ी वजनदार होता है, जिससे किसान भाइयों को अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है। खेतों में बीज दर की बात करें तो वही चार से पाँच किलोग्राम प्रति एकड़। सूखा और अधिक बरसात, सबसे बड़ी इसकी खासियत यह है कि अगर सूखा ही पड़ता है तो भी ये उसको बर्दाश्त करती है और बरसात भी अधिक होती है तो भी वह इसे बर्दाश्त करती है। मौसम के प्रति अनुकूल रहती है, प्रतिकूल नहीं होती। इस वैरायटी की सबसे बड़ी बात यही है जिसे किसानों को पसंद आनी चाहिए। अगले धान की हम बात करते हैं तो वो है एडवांटा का गोल्डन सीड। जी हाँ, एडवांटा गोल्डन सीड बहुत ही कम समय में पककर तैयार होने वाली ये वैरायटी है। कम पानी में ज़्यादा उत्पादन देने वाली वैरायटी है, जिसके दाने लंबे, पतले, वजनदार होते हैं। यहाँ खासकर पूर्वी और उत्तरी भारत की प्रमुख उपयुक्त वैरायटी है। इस किस्म के जीवन काल की बात करें तो 100 से 105 दिन। अभी तक मैंने जो भी वैरायटी बताई सब 115 से 120 दिन में तैयार होती थी। यह केवल 100 से 105 दिन में तैयार हो जाएगी। एडवांटा धान बी एल बी रोग के प्रति सहनशील है। बी एल बी रोग बालियों में लगता है, मैंने पहले ही बताया। उत्पादन 25 से 27 क्विंटल प्रति एकड़ की उपज देखने को मिलती है। कम समय का है, थोड़ी कम उपज है, पर बहुत ही अच्छा धान है। आप लोगों को उपयोग करना चाहिए। मैंने हमेशा कहा है, मैं जो भी तकनीक, वैरायटी कुछ भी बताता हूँ उसे आप कट्ठे दो कट्ठे में करके एक साल ज़रूर देखें। अगले साल उसे ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों में आप करेंगे, इसका मुझे भरोसा है। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।